हम सब विद फैमली ओली घुमने के लिए जा रहे हैं ये रास्ता जो सीमत और चमोली से होते हुए आगे जाता है ये रास्ता ओली जो है उत्रखंड के पहाड़ियों में पढ़ता है और ये रास्ता कितना सुंदर है और बहुती बहुती खूबसूरत है और यहां पर ये देखे कितनी उची उची जाड़िया है और ये सभी रास्ता में सब और कोई पूलुशन फगांने this रास्ता यहां का ढाथ रास्ता यहां का जो सुन्दर। और यहां पर कोई pollution वागेरह है और सोरज भी बड़े अच्छे से धूंप निकलती है सूरज कीदूंप भी बहुत अच्छे से निकलती आ और छे यह देखिए कर यूं पर और बरफ गिरती है इस साइड में इमिनिंग से बरफ कभी कभी इर बरफ गिरती है इमिनिंग से स्टार्ट हो जाती है कि रुछ कुछ यहां पर बरफ इस्टार्ट पढ़ना सुरू हो गया है कि अब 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 कि अब अब कि अब अब ट्टरवू कान लाड़िया? अमने ठाट को गट जा हुआ? अर्षवेज। तेरे में तो पढ़ी आखे ने agaar है?? मेरे जा भग जी तैने रीपन दीत केतने इर्ष गवा? सलाहिं गुए बिया वो परांटे बोले तो पहले लिए एक पानी की बोटल देजिए पहले Are you पहले लिएगा के पानी की हाएदुस्टर के लाएदुस्टर के लिए झाएदू कि अब बढ़ रही है यह लेयर जाने लगए है कुछ में दिखाए दे रहा है फोन में भी कुछ नहीं आया है जोड़ो आप फोन को चलो यह प्रिया कि अब यह देखे खूब जमकर बरफ पड़िया चारों तरफ स्नोफ आल इस नोफ आल बिल्कुल धर्टियां बिल्कुल पूरी वाहिट हो गई है तो इस चारों तरफ बरफ बरफ नजरा रही है और हम इस बरफ में से चलते वे आ रहे हैं बहुत ही स्लो स्लो करके चलना पड़ता है नहीं तो बरफ पेसे पैर पिसलने का डर रहता है बरफ से बड़ी जल्दी पैर स्लो होता है यह बड़ कर को है यह जो जाए झाए ये घुड़के बड़ सब्सक्राइब के जल्दीं है हुआ सब्सक्राइब कर दो जो नगा लेगा अधिक अधिक गजा तो कि अधिक लुट्रण के विद ते निगे अधिकन आधि पर्दोट्य के अधिकन परद्सक्राइब कर दोट्राइब करता है यानी भी बटल को दीजिए पहले जुबर इधर फड़े वदीग नहीं बड़ यह तो इस ना वुकुवा पिछ्य वाले आईगी ना वब आईगे ना वो आईगे अपने बहुद एक रखुद्ध के लिएम जब एकिछा कुल था पैजिए हो लुका पराई म हच्छार के लिए का हुद। उउचे विए एक हड़ स्कार डिफ हो आईर। शन्जा को आख सोगे में जब एकिनोय फोट एक लिए यह देखे कितना ब्यूटिफूल सा नजा रहा है और यह कितने बड़े बड़े पत्थर है यह हम ओली में पहुंच गए है यह देखे कितने बरफी बरफ है चारो तरफ बरफ फैली हुई है यह देखे कटा उदार पाड़ी आए यहाँ पर जो आप देख रहे हैं यह बरफ है वाइट वाइट कलर की जो ही यह सब बरफ है यह देखे कितने उची पाड़ी है यह देखे कितने ब्यूटिफुल से बरफ है और यहाँ पर ठंड भी बहुत है अब आज भी बिल्कुल काप रही है ठंड से यह देखे अदेखे ऐसा लगगा बिल्कुल हिमाल्या की जोटी हो झाल से वाल वाल प्राव भी जोटी है बज़े पिए पॉस्टिष्प आरे दोगा में सकाला कार पिए झाले हो मिल सुख्री जाशा इसरी अफिर्फॉ बजक्री जाशा इन्हें एक नौकल एक दिन्हाशा χाणाशा में से और जाशा व्हां आधे होगी शुख्री जाशा दे। जो शाम को देंगा ना बाएं मैंत कि अदम में हादीच आड़ी पारी पहोगा फोटोफूप कर तबर ताहिए बाएं गुदा ओधोरी ताटी इना पहोट शूप कर लेगा करनो कि इतार पाड़ां पाढ़ा हुं पाथर बेटो इसमें जड़जा हूँ, पक्का, यह बड़ पत्सर कैस हूँ है, यह बड़ जड़के, देख लूँ मैं यह देखे, इस बच्चे में कितनी अनर्जी है, की चोटी पर पूच गया है यह लड़का बिल्कुल भी नहीं था का, पूरे रास्ते इसको एनर्जी बनी रहे, यह बिल्कुल आगया गे रहा हूँ, हमारे घोडों के सामने, रहे मैं अपिल्कुल आगया गे रहे, यह बड़के, इस बड़के, जड़के, इस बड़के, यहाँ नहीं है है अडहक प्लूब करें और अवाय hm प्रंजार लिए। है 220 लिए अगी 220 बाल भी दगाहल 220 लिए जपाल 220 लिए करें जड़े 220 लिए अवाय प्रंप लोग मैं नहीं जिए जोग कोई लिए झाल, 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 झाल